हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाने जा रहे हैं बेल का शरबर जो कि गर्मियों के लिए बहुत जादा फायदे मंद होता है जिसे पीने के बाद आपको लू नहीं लगती है और साथ ही आपके पेट के लिए भी बहुत अच्छा होता है तो चलिए इसे बनाते हैं तो सबसे प देखिए अब यह तूट चुका है तो हम बेल को साइड में रखेंगे और एक पतीला ले लेंगे और एक चमच की हिल्प से इसका पल्प हम निकाल लेंगे हमें सारा पल्प ऐसी करके निकाल लेना है हमें सारा लेंगे है और एक तो साइड में पल्प है एक पटेमें जाओेंगे बेल को साइड है यह तो साइड में लेक्ता है। ऐसे करके हमें सारे बेलोनों को तोड़ देना है और उनका पल्प मिकाल लेना है अब इनके बीज हमें अलग कर लेने है अब इनके बीज हमें अलग कर लेने है एके करके हम इनके सारे बीज निकाल लेंगे अब इसमें हम तोड़ा सा पानी एड़ कर देंगे अब हम हातों की शायता से सारे पल्प को मैश कर लेंगे हमें पल्प को अच्छे से मैश कर लेना है अब हम इतने एक बाउल लेंगे और एक चलनी की हल्प से इस सारे पल्प को अच्छे से छान लेंगे अब चमच के हल्प से हम अच्छे से छान लेंगे और इसमें थोड़ा सा और पानी एड़ करेंगे तो हम उस पतीले में थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे यह पानी भी अच्छे से यूज हो जाए जो एश्टा बचा हुवा पार्ट है इसे अब हम फेक देंगे अब इसमें हम दो चमच चीनी एड़ कर देंगे यहां मैंने तीकी भी चीनी एड़ की है अब हम इसमें थोड़े से मिंट के पत्तों को क्रस्ट करके डाल देंगे हमारा सर्वत बनके रेडी हो चुका है जहां पर हम दो प्रकाय का सर्वत बना रहे हैं तो थोड़ी सी इसमें आईज डाल देंगे अब इसमें हम सर्वत डाल देंगे एक ग्लास में हम नॉर्मल वाला बना रहे हैं और एक ग्लास में हम मसाला वाला बना रहे हैं एक ग्लास में हम थोड़ा सा जीरा पॉर्डर राल देंगे और थोड़ा सा हम काला नमग राल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे अब मिल्ट की पत्तियां रखकर हम इसे गार्निश कर देंगे तो लीजिए हमारा बेल का सर्वत बन करके रेडी हो जुका है जिसे आप गूड एपन सर्वत भी खहते हैं एफ भी मोर वीडियोज की लिए प्लीज मेरे चैनल को लाइक परे सब्सक्राइब करें बैल आइकन भी हिट कर दें थैंक यूँ